नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। तो Punyashlok Ahilyabai सीरियल के लिए आपका प्यार बना हुआ है, आपका जो उनके प्रति जो दुलार है वो बना हुआ है और आपके कमेंट्स उस प्यार और उस दुलार को दिखाते हैं हमारे चैनल पे, हमारे वीडियोस के नीचे comment सेक्शन में। तो वही आज वही दिन है जिस दिन आपके कमेंट्स की चर्चा होती है Hungry spirits चैनल में। तो आज भी चर्चा होगी, शुरू करेंगे सिलसिला, मगर पहले वही गुजारिश करेंगे जो हम हमेशा करते हैं कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। तो शुरू करते हैं कमेंट्स का सिलसिला। जी हाँ दोस्तों, तो पहला comment पढ़ूंगी कविता जी का। ये लिखती हैं, Why too much negativity is showing in this show? Malhar Rao was called visionary leader in history, but here he is unable to recognize bad people around him. तो कविता जी ने पॉइंट आउट किया है कि मल्हार राव को ऐसा क्यों दिखाया जा रहा है। और कहीं ना कहीं कविता जी, मैं ये चीज़ ज़रूर कहूँगी कि वो बिल्कुल दूरदर्शी लीडर हैं, इसीलिए उन्होंने दूरदर्शी ही अपनी यूज़ की है और खंडेराव को सात साल के लिए एक अच्छा युवराज बनने के लिए भेजा है। बाकी जो नेगेटिव पीपल की बात कर रहे हैं वो नेगेटिव पीपल उनके रिश्ते में से ही है और बहुत ही करीबी रिश्ता है और इसीलिए वो सोच समझ के वो स्टेप्स उठा रहे हैं कि क्या स्टेप लेना चाहिए। जब बेटे की बात आती है तो बेटे को वो चाहते हैं कि परफेक्ट होना, क्योंकि परफेक्ट होगा तभी वो परफेक्ट राजा बनेगा और इसीलिए वो जो पनिशमेंट उन्होंने दी है वो उसके लिए बिल्कुल वरदान साबित होगी। मल्हार राव ने जो दी है वो पनिशमेंट की बात कर रही हूँ, सात साल वाली जो है, तो वो खंडेराव के लिए वरदान साबित होंगी और वो अच्छे शासक के रूप में नजर आएंगे। तो बाकी नेगेटिविटी जो थोड़ी बहुत जो हम ज़्यादा आपको लग रही है, देख रहे हैं, वो कुछ ना कुछ लिबर्टीज होती हैं जो drama दिखाने के लिए ली जाती हैं, शो को थोड़ा और एक्स्ट्रा लार्जर देन लाइफ दिखाने के लिए ली जाती हैं, बट कहीं ना कहीं वो जुड़ी होती हैं सच्चाई के साथ ही। तो मैं पहले भी बहुत बार बोल चुकी हूँ कि ये हिस्ट्री को इतने अच्छे drama करके दिखाना ताकि बच्चों तक हिस्ट्री पहुंच सके, बहुत ही अच्छा स्टेप है। तो ये नेगेटिविटी और साथ में पॉजिटिविटी दोनों ही चलेंगी तभी शो जो है देखने में मज़ा भी आएगा। तो ऐसी ही हमारी लाइफ भी है कविता जी, नेगेटिव पॉजिटिव साथ में चलता है। बाकी आप बिल्कुल मत टेंशन लीजिए, आगे आपको बहुत मनोरंजन और बहुत ही बढ़िया बढ़िया चीज़ें देखने को मिलेंगी। Thank you so much. अगला comment भी कुछ इसी तरह से है दोस्तों। अगला comment है जॉय राव का। ये लिखते हैं, मल्हार राव क्यों दूर देशी नहीं है, वो क्यों द्वारिका, गुन्नू जी, यमुना बाई और धना जी को समझाते नहीं। तो बिल्कुल आपने कविता जी जैसी ही बात कही है जॉय, और इसका जवाब मैंने दिया है बहुत ही डिटेल में पहले, मगर डेफिनेटली मल्हार राव होलकर दूरदर्शी है और वो उनको समझाते रहते हैं बात बात में। द्वारिका को भी आपने देखा होगा, काफ़ी सीन गए जिसमें उन्होंने द्वारिका को बहुत स्पष्ट तरीके से समझाया, गुनू जी को समझाया, और यमुना को तो वो सीधा समझा नहीं सकते क्योंकि यमुना उनके जो कह सकते हैं कि उनकी वाइफ के साथ आई है, तो वो उनको डायरेक्टली कुछ नहीं कहेंगे, जो भी कहेंगे द्वारिका को कहेंगे। बाकी धनाजी सरकार का अभी तक उनके सामने कोई भी राज फाश नहीं हुआ है। तो जॉय जी मज़ा लीजिए सीरियल का, अच्छा चल रहा है। Thank you so much आपके comment के लिए। अगला comment है गीता पाटिल का। गीता पाटिल लिखते हैं, I don't agree why nobody is finding out what that daughter's husband is doing to make boy angry. Everyone is blaming boy. It's not fair. That should at least inquire what happened. I know he made mistake. I did not like when he insulted Guruji, but comes on. तो ये थोड़ा सा इनका जो प्यार है वो खंडेराव की तरफ है। मगर मैं गीता जी एक बात आपसे ज़रूर शेयर करना चाहूँगी, मैंने पहले भी की है, मुझे भी नहीं अच्छा लगा कि जब खंडेराव को पूरा उन्होंने प्लानिंग करके भड़काया, बट यहाँ पे खंडेराव का बहुत बड़ा टेस्ट था एक युवराज के तौर पे कि एक युवराज को अगर कोई भड़काएगा, वो बिना सोचे समझे भड़क जाएगा, तो ये उनका भी फेलियर है और ये बहुत बड़ा फेलियर है। जब आप इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए पद लेते हैं तो आप उस उस रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल भी होते हैं। ऐसा नहीं कि कोई भी आए आपको कोई भी गुस्सा दिला जाए, फिर आप गुस्से में कोई भी स्टेप उठा जाए और फिर आप कहें कि गलती दूसरे की है जिसने मुझे गुस्सा दिलाया। आपकी भी गलती है, आपने गुस्सा क्यों किया, आप क्यों गुस्से में आ गए, आपका क्यों नहीं कंट्रोल रहा, जबकि आपको पता है कि आप युवराज हो। तो ये चीज़ें ज़रूर सोचनी चाहिए थी खंडेराव को। बाकी जो प्लानिंग करने वाले हैं गुन्नू जी वगैरह, वो तो गलत हैं ही, उनको तो कोई भी सही नहीं कह सकता है क्योंकि वो लालची लोग हैं, उनको पद का लालच है, उनको उस चीज़ का लालच है जो उनको नहीं मिल रही है। तो ये तो आपकी बात है ही। तो डेफिनेटली आप मेरा पॉइंट समझेंगे Geeta ji. Thank you so much आपके comment के लिए। अगला comment है इंद्रचंद जैन का। ये लिखते हैं, ये कहानी तो सत्य पर आधारित है, जैसे सब कुछ घटना घटित हुई थी उस जमाने में तब भी वो बुक में छपी छापी गई है। aahilyabai ने अपना नाम कमाया है, ऐसे थोड़ी ही चर्चित हुई हैं। धन्यवाद। बिल्कुल 101% आपने सही कहा है कि ये कहानी सत्य पर आधारित है, हिस्ट्री से रिलेटेड है। तो thank you so much Inder Chand ji आपका। तो अगला comment है बी यूनिक का। बी यूनिक बहुत अच्छी आइडिया आपकी। ये लिखते हैं, छोटी aahilya भी तो नहीं दिखेगी इस सीरियल में। बाय the way ये सीरियल काल्पनिक नहीं है, रियल हिस्टोरिकल है, तो रियलिटी में चेंज नहीं किया जा सकता। बिल्कुल बी यूनिक जी, आपने बहुत ही प्यारी बात लिखी है, क्योंकि जब से खंडेराव के सात साल के दूर होने की बात हो रही है तो सब लोग लगे हुए हैं, बोल रहे हैं खंडेराव को क्यों सजा मिल रही है, खंडेराव को क्यों सजा मिल रही है, क्यों बदल रहे हैं, क्यों बदल रहे हैं। तो आपने बहुत सही कहा कि छोटी aahilya भी नहीं दिखेगी तो उसको भी तो मिस कर रहे हैं लोग। तो लोगों का शायद इस तरफ ध्यान ही नहीं गया जिस तरफ आपने ध्यान किया है। तो बहुत ही सही बात है, क्योंकि ये हिस्ट्री है और लाइफ में भी बच्चे बड़े होते ही होते हैं, और आप अगर खंडेराव के करेक्टर से जुड़े हुए हैं तो आपको बड़ा खंडेराव भी अच्छा लगेगा। अगर आप एक्टर से जुड़े हुए हैं तो आपको ज़रूर आपका दिल दुखेगा, आपको दुखी होंगे, अपनी आत्मा को दुखी करेंगे, तो मत कीजिए। जैसा इन्होंने कहा है कि हिस्ट्री है तो रियलिटी में वही देखना पड़ेगा जो हिस्ट्री में पहले से हो चुका है, तो चेंज तो होगा ही होगा। Thank you so much be unique. अगला comment है महेंद्र अरोड़ा का, ये लिखते हैं नाटक का हीरो है, उसके बगैर नाटक आगे कैसे चलेगा, और खंडेराव के साथ दर्शकों की भावनाएं भी जुड़ी हुई हैं। तो बिल्कुल महेंद्र अरोड़ा जी, आपने सही कहा है कि खंडेराव के साथ दर्शकों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं। तो खंडेराव के साथ जुड़ी हुई हैं तो खंडेराव तो सीरियल में है, सिर्फ छोटे से खंडेराव बड़े हो गए हैं और क्रिश सीरियल में नहीं रहेगा। अगर आपकी भावनाएं उनसे जुड़ी हुई हैं फिर आपको आघात है, नहीं तो जरूर ये बात आपने सही लिखी है, खंडेराव से भावना जुड़ी है दर्शकों की, तो खंडेराव को तो आप बिल्कुल मिस नहीं करोगे। वो तो जब तक हिस्ट्री में है, जितनी एज तक हिस्ट्री में है उतनी एज तक तो ड्रामे में भी दिखेगा ही दिखेगा। तो जो एक्टर्स हैं वो ज़रूर बदलते हैं, जब छोटा एक्टर होता है तो वो बड़ा होता है तो दूसरा एक्टर आता है। फिल्मों में भी आपने देखा होगा, छोटा अमिताभ बच्चन फिर बड़ा अमिताभ बच्चन, छोटा धर्मेंद्र बड़ा धर्मेंद्र, छोटा एक्टर होता है तो एज बढ़ती है तो उनको दिखाना ही पड़ता है। तो ये जो है भावनाएं हैं, खंडेराव से जोड़िए, उस करैक्टर से जोड़िए जो हिस्ट्री का करैक्टर है, और आपने सही लिखा है, उनसे अगर जुड़ी हैं तो डेफिनेटली वो खंडेराव को ही अप्रिशिएट करना चाहिए। बाकी कृष्ण ने बहुत अच्छा काम किया है, उन्होंने अपनी ड्यूटी निभा दी है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा दी है, खंडेराव के करैक्टर को चर्चित कर दिया है, बहुत सही काम किया है, उनकी तारीफ करनी तो बनती ही है। Thank you so much आपके comment के लिए। अगला comment है कुशन सैनी का, ये लिखते हैं मैम खंडेराव को शराब ही आदत लग जाएगी। तो मैंने ये सुना था न्यू खंडेराव के मुंह से, यूट्यूब पे है, आप भी देखो और हमको बताओ। तो मैं आपको यही कहूँगी कि हिस्ट्री में ऐसा कुछ मैंने तो नहीं पढ़ा है, बाकी जो हम सीरियल देख रहे हैं Punyashlok Ahilyabai, वो हिस्ट्री से ही रिलेटेड है। अगर कुछ भी ऐसा इंसिडेंट होगा वो आपको आने वाले समय में दिख जाएगा। बाकी जितना भी चल रहा है उसको अभी एंजॉय कीजिए, आने वाले समय में क्या होने वाला है वो पहले से ही हिस्ट्री में है, वो आपको वही दिखाएंगे जो पहले से है। तो अगर जो चीज़ें हिस्ट्री में नहीं है उनको दिखाते हैं तो बात गलत है, बट जो हिस्ट्री में जो है उनको थोड़ा बड़ा करके दिखाते हैं तो वो चीज़ ठीक है। तो अगर ये वाला पॉइंट उसमें होगा जो मुझे नहीं लगता कि है कि ऐसा कुछ हुआ है, बट अगर आपको लगता है या आपने कहीं सुना है तो ज़रूर आपको देखने को भी मिलेगा। देखते रहिए सीरियल को, एंजॉय कीजिए। और जहाँ तक मुझे आपने पूछा है तो मेरे हिसाब से ये पॉइंट नहीं होना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं, आगे comment है फ्लोरी फर्नांडिस का। ये लिखते हैं the separation of Khanderao and Ahilya is unbearable. Dwarika Bai से Dwarika Bai is the worst mother who well plan to send Khanderao out of Malwa. तो डेफिनेटली इससे बहुत लोगों का दिल दुखा है खंडेराव और aahilya की जो जुदाई हुई है उसमें, तो डेफिनेटली आपका भी दिल दुखा है क्योंकि आप दोनों करैक्टर से अटैच्ड हैं। तो आपका comment बहुत सुंदर है। द्वारिका ने जो किया है वो सब उसको कंडेम कर रहे हैं, वो सब उनकी बुराई भी कर रहे हैं। तो thank you so much आपके comment के लिए। अगला comment है दोस्तों रेशमा भगवान का। ये लिखती हैं, खंडेराव को अगर भेज दिया तो हम aahilya देखना छोड़ देंगे। तो ये थोड़ा सा रेशमा जी सोचिए, क्योंकि खंडेराव को भेजना जो है ज़रूरी था, वो खंडेराव की भलाई के लिए है और नए खंडेराव जो है आएंगे, अच्छे एक्टर हैं, उनको देख के आपको खुशी होगी। बाकी सीरियल छोड़ देना कहीं का भी विकल्प नहीं है, आप ज़रूर देखिए क्योंकि ये बहुत अच्छा सीरियल है और आप आगे भी इसको एंजॉय करेंगे क्योंकि ये हिस्ट्री से रिलेटेड है, जो भी हो रहा है उसी दायरे में हो रहा है। Thank you so much आपके comment के लिए। अगला comment है अनुराधा का। ये लिखती है, सिर्फ अच्छे को सज़ा मिलनी चाहिए और गुनू जी जैसे खराब लोगों को सक्सेसफुल होते रहना चाहिए। ये सीरियल यही मैसेज कन्वे कर रहा है। तो ऐसा नहीं है अनुराधा जी, सीरियल ये मैसेज कन्वे भी कर रहा है कि जो अच्छे लोग होते हैं उनको चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं और वो उन चैलेंजेस को विन भी करते हैं, और जो बुरे लोग होते हैं वो कामयाब होते नहीं हैं, वो टाइमली कामयाब होते हैं, उसमें खुश होते हैं, मगर लॉन्ग टर्म में उनकी कामयाबी नहीं होती है। और साथ में ये भी है कि जो बुरे लोग होते हैं उनका हार्ट हमेशा ऑक्यूपाइड रहता है प्लानिंग, प्लॉटिंग, नफरत के साथ, मगर जो अच्छे होते हैं उनका हार्ट हमेशा क्लीन रहता है, इसलिए उनको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। वो हर चैलेंज को झेलते हैं, हर चैलेंज को विन करते हैं और आगे बढ़ते हैं, लाइफ को आगे देखते हैं। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, अच्छे लोगों के साथ अच्छा ही होता है, सिर्फ हमें अपना पॉइंट जो है शिफ्ट करना पड़ेगा। Thank you so much Anuradha ji. और लास्ट में आपको मैं सुनाती हूँ यामी जी का ऑडियो। जी हाँ, आज उनका comment नहीं, आपको ऑडियो सुनाती हूँ। उन्होंने ऑडियो भेजा है, सुनिए क्या कहती हैं यामी जी।
Hello Hungry Spirits channel, Anju ji कैसी हैं आप? मैं आपने जो अभी अभी अपडेट दिया कि गुरुकुल में खंडेराव पर हमला होगा, उसके बारे में आपसे कुछ बात करना चाहती हूँ मैं। मुझे लगता है कि अब ये लोग कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि ये लोग जो चाहते थे वो तो हो गया। भले ही ये लोग तो यही चाहते थे कि खंडेराव को रास्ते से हटाना है, और मल्हार राव ने खंडेराव को सात साल के लिए दूर भेज दिया, गुरुकुल में पढ़ने के लिए भेज दिया। तो अब मुझे लगता है कि ये लोग अब कुछ नहीं करेंगे, और अगर करेंगे भी तो कुछ नहीं होगा खंडेराव को, क्योंकि खंडेराव को भेजा इसलिए जा रहा है गुरुकुल में ताकि वो खुद के पैरों पे खड़ा हो, खड़े हो सके, खुद की एक अलग पहचान बना सके। और खुद को साबित कर सके। इसीलिए मल्हार राव ने खंडेराव को सात साल के लिए गुरुकुल में भेज दिया है। और मुझे लगता है कि ये जो हमले वाली बात आपने कही है, ये तो होगा नहीं। और ये लोग द्वारका एंड गैंग है, वो अब कुछ नहीं करेगी, क्योंकि जो उनके रास्ते का कांटा था वो तो उन, उनकी नज़र से हट गया है। तो अब ये लोग हमला करके भी क्या करेंगे? तो फिर मुझे लगता है कि अब ये लोग कुछ नहीं करेंगे और ये लोग वार भी करेंगे तो भी उनका वार बेकार ही जाने वाला है, क्योंकि जो चीज़ उन्हें चाहिए थी वो तो उनको मिलने से रही। तो इसलिए मुझे लगता है कि अब ये लोग कुछ नहीं करेंगे। धन्यवाद। मैं यामी कदम, सूरत, गुजरात से।
तो यामी जी, मेरा जो video के ऊपर आपने जो ऑडियो भेजा है तो मैंने एक अंदाज़ा लगाया है क्योंकि मुझे लगा कि जो भी इन्होंने प्लानिंग की है इसमें इनकी कामयाबी कहीं पे भी नहीं दिख रही है जो द्वारिका और उनकी पार्टी ने की है, तो कहीं इनकी प्लानिंग वो तो नहीं है। ये सिर्फ एक अंदाज़ा था जिसके बारे में आप लोगों से मैंने राय मांगी थी, जो मुझे लगा कि आप लोग भी राय देंगे और आपने भी सही कहा है कि ऐसा कुछ हमला होगा नहीं उनके ऊपर। तो यही है, उम्मीद यही है, क्योंकि अभी तो खंडेराव सात साल के बाद सोलह अगस्त को सब बच्चे बड़े हो रहे हैं, तो खंडेराव भी बड़े होंगे, तो अगर इसके बीच में कुछ होता होता तो ज़रूर हमें पता चलता। तो डेफिनेटली ये जो पीरियड है उसमें मुझे यही समझ में आया कि इन्होंने ऐसा किया क्यों, इसलिए मैंने आप लोगों से शेयर किया, क्योंकि फ़ायदा तो इनका बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि जो चीज़ आप बोल रहे हैं कि उनका मतलब था कि खंडेराव को दूर भेजना, उनका ये मतलब तो था ही, बट इस मतलब के पीछे एक और मतलब था, दूर भेजने के साथ साथ उनके यु, उनसे युवराज का पद भी छीनना, मगर उसमें वो कामयाब नहीं हुए, जो अल्टीमेट उनका जो लालच था तो वो तो उनका हुआ नहीं। युवराज तो और ट्रेनिंग लेने के लिए चले गए। तो कहीं ना कहीं ये प्लानिंग मुझे लगा कि ये इनकी कामयाब नहीं हुई है, तो जो उनको अभी लग रहा है कामयाब हुई है या फिर आगे कोई और प्लानिंग है, यही मेरा अंदाज़ा था video में। मगर आपका ऑडियो भी अच्छा है और थैंक यू सो मच हमारे चैनल के साथ बने रहने के लिए। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कमेंट्स और ऑडियो भी जो मैंने इसी video में शामिल किया है। और आप लोगों को भी अगर अपना ऑडियो भेजना हो जो आप चाहते हैं शामिल करना इस video में, अगर comment लिखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है तो आप ऑडियो भी भेज सकते हैं। नंबर मैं शेयर कर देती हूँ आपके साथ, nine eight double three one triple five two three, इस पे आप भेज सकते हैं। Keep watching Hungry Spirits channel. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.